नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Creative Zone में। तो आज मैं फिर से आपके लिए Sindhi का एक नया डिज़ाइन लाई हूँ जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर दीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दे। अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए मैं अब अपने वीडियो की शुरुआत करती हूँ।
तो देखिए आज के डिज़ाइन का ग्राफ इस तरह से। आज मैं आपको बॉर्डर का डिज़ाइन बताने जा रही हूँ और इसमें मैं राउंड कॉर्नर करूँ। ये बहुत सिंपल आसान है और ये बनने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसके लिए आपको करना क्या, बस सिंपल आपको अपने नीडल को हमेशा, ये जब भी एक स्क्वायर स्क्वायर का एच एस है, हमें यहाँ पे नीडल को देके निकाल लेना है। और अब जैसे जैसे मेरा ग्राफ जा रहा है बस वैसे वैसे जाना, ध्यान क्या रखना है, जब भी ये बीच में इस तरह से प्लस का साइन होता है तो यहाँ पे हमें हल्का सा इस तरह से कपड़ा पकड़ लेना है। और फिर अब हम यहाँ आएंगे। तो जब हम यहाँ आते हैं तो यहाँ भी हमें इसी तरह से देखिए हल्का सा इस तरह से एक लाइन से दूसरे लाइन में आएंगे, ये जो कॉर्नर है इसे हमें छोड़ देना है। तो बस इस तरह से देखिए यहाँ पे नीडल को डालेंगे और दूसरे वाले लाइन में हमें निकाल लेना है। फिर से हम इस प्लस साइन में आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए हल्का सा जब भी आएंगे तो यानी प्लस के नीचे पहले नीडल को डालेंगे और प्लस के बाद में हम इस तरह से निकाल लेंगे। और जब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ जो ये कॉर्नर है इसे कॉर्नर से थोड़ा सा पहले और कॉर्नर के थोड़ा बाद हम इस लाइन में इस तरह से नीडल को निकाल लें। बहुत सिंपल है, बस इस तरह से हर कॉर्नर में आपको नीडल को यहाँ पे यहाँ और फिर यहाँ से यहाँ, तो इसी तरह से हमें निकालते जाना है। फिर हमें यहाँ आना है तो यहाँ भी इस कॉर्नर में यहाँ इस लाइन से इस लाइन में नीडल को निकालेंगे और फिर अब हमें यहाँ से यहाँ आना। तो जैसे जैसे बस ये लाइन जा रहा है आपको बस दो ही बात का ध्यान रखना, इस प्लस साइन में आपको हल्का सा कपड़ा पकड़ लेना है और फिर जब हम इस कॉर्नर में आएंगे तो बस हमें यहाँ से यहाँ इस कॉर्नर में नीडल को देखिए यहाँ भी प्लस का साइन है तो यहाँ भी जब भी प्लस का साइन हो वहाँ पे हल्का सा कपड़ा पकड़ लेना है और कॉर्नर में जब भी आएंगे हमें इस तरह से नीडल को निकाल लेना है। फिर से प्लस के साइन में आएंगे तो बस यही, बस इसी को फॉलो करते हुए जो भी मेरा लाइन है इस तरह से हमें कंप्लीट कर लेना है।
तो इसी तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बना लेंगे। तो देखिए मैंने इसी तरह से पूरा ये लाइन कंप्लीट किया। आप देख रहे होंगे अभी भी बीच में ये स्क्वायर रह गया है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा अलग किया है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दूसरे कलर का थ्रेड ले लिया है। तो अब बस देखिए हमें करना क्या है। तो देखिए यहाँ भी सेम इसी तरह से ये जो मेरा लाइन है इससे थोड़ा सा आगे हमें नीडल को निकालना है और इसी तरह इसी तरह से जो प्लस का साइन है इसके बीच से हमें इस तरह से हल्का सा कपड़ा ले लेना है। यहाँ पे ये जो प्लस का साइन है यानी दो लाइन है। फिर यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से हमें हल्का सा कपड़ा यहाँ पे उठा लेना है। तो फिर अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो सेम इसी तरह से लाइन से थोड़ा सा पहले हमें नीडल को डालना और लाइन के थोड़ा सा बाद में इस तरह से नीडल को निकाल लेना। तो इसी तरह से बस हमें जो ये मेरा स्क्वायर है हमको इसी स्टेप को फॉलो करते हुए बस हमें इस स्क्वायर को एक एक करके हमें बना लेना है। फिर हम यहाँ से यहाँ आएंगे, बस हमें हल्का सा इस तरह से कपड़ा यहाँ पे प्लस के पास ले लेना अपने नीडल पे। और फिर जब हम इस तरह से इस कॉर्नर में आएंगे तो बस हमें लाइन से थोड़ा सा पहला और लाइन के थोड़े से बाद में नीडल को इस तरह से निकाल देंगे। तो फिर यहाँ भी इसी तरह से देखिए प्लस का साइन है और फिर अब हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे हल्का सा कपड़ा पकड़ना और ठीक यहाँ पे हमें इस तरह से नीडल को डाउन कर देंगे। तो देखिए मेरा एक स्क्वायर बन गया है। तो बस इसी तरह से हमें इन सब स्क्वायर को बना लेना है।
देखिए इसी तरह से मैंने रेड कलर भी हर स्क्वायर में कर लिया। अब मैंने फिर से अपने कलर थ्रेड का कलर चेंज कर लिया। अब हमें यहाँ पे जैसे ये मेरा कॉर्नर है तो मैंने यहाँ पे अपने नीडल को निकाल लिया है। तो फिर अभी हमें करना क्या है, तो सिर्फ यहाँ से हमें इस तरह से इस थ्रेड के नीचे से अपने नीडल को लाएंगे और फिर हमें इन दोनों थ्रेड के बीच से अपने नीडल को इस तरह से निकाल लेना। देखिए इस तरह से। फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है। तो देखिए इस तरह से इन दोनों के बीच से हमें नीडल को निकालना है और फिर अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से बस इन दो थ्रेड के बीच से हमें नीडल को निकालते जाना है। तो देखिए इस तरह से ये राउंड कॉर्नर बन जाएगा और थोड़ा सा हमें अपने थ्रेड को इस तरह से हल्का सा, ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, इसे हल्का सा लूज रखना ताकि ये राउंड कॉर्नर दिखे। फिर हमें यहाँ भी इसी तरह से देखिए
फिर यहाँ से यहाँ आएंगे। तो हर स्क्वायर में बस हमें इसी तरह से इन दो, ये जो ये और ये रेड और ऑरेंज है, तो मैंने इन दोनों के बीच से इस तरह से नीडल को निकाल दिया है। तो देखिए इस तरह से एक राउंड सा बन जाता है। और फिर सेम इसी स्टेप को इसी तरह से बस हर थ्रेड के बीच से इस तरह से हमें नीडल को निकालते जाना है और हल्का सा हमें यहाँ पे इसे लूज रखना है। तो देखिए इस तरह से एक साइड से अभी हो रहा है, फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है। तो बस हमें ये इन दो थ्रेड के बीच से नीडल को निकालते जाना है और हल्का सा इसे लूज रखना है ताकि एक राउंड सा शेप मिले। बहुत सिंपल और सुंदर सा डिज़ाइन है। आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। बस थोड़ा सा लूज रखना है ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। फिर हमें यहाँ से आना है तो यहाँ भी इन दोनों थ्रेड के बीच से निकालेंगे, फिर यहाँ आएंगे। तो देखिए बहुत सिंपल, बस इसी तरह से हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक सेम इसी तरह से हमें कर लेना है। तो देखिए बस इसी तरह से हमें इसे एंड कर लेना है। तो अभी हमें यहाँ से यहाँ आना है। तो जब हम यहाँ से आएंगे ठीक इसी जगह मैंने अपने नीडल को नीचे डाल लिया जहाँ पे मैंने निकाला था। तो देखिए इस तरह से मेरा ये दोनों साइड कंप्लीट हो गया। अब हमें अभी भी मेरा ये बीच का अभी अनकम्प्लीट है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे रेड कलर का थ्रेड फिर से लगा लिया है। तो देखिए अब हम अपने नीडल को यहाँ पे, ये जो मेरा कॉर्नर है, मैंने यहाँ पे अपने नीडल को निकाल लिया। देखिए इस तरह से। और फिर अब हम यहाँ से पूरा एक सर्कल स्क्वायर बनाएंगे। तो हमें ये देखिए यहाँ से इन दोनों थ्रेड को यहाँ पे देखिए, इन दोनों थ्रेड को हम अपने नीडल पे इस तरह से उठा लेंगे। तो अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से हम इन दोनों थ्रेड, थ्रेड के बीच से नीडल को निकालना है। सेम वही स्टेप है, सिर्फ ध्यान रखना है कि इसे इसमें हमें थोड़ा सा सेंटर में हमें ऑल्टरनेट करना। फिर हम यहाँ आएंगे इसी तरह से राउंड कॉर्नर बनाते हुए, फिर हमें ये बीच का जो दो धागा है तो अब पहले वाले धागे के ऊपर से और इन दोनों धागे के नीचे से मैंने नीडल को निकाल लिया है। तो अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी सेम ही पहले वाले धागे के नीचे से, फिर ऊपर से और फिर इन दोनों धागों के नीचे से ये जो मेरा अभी ये डायमंड में चार धागा हो जाता है तो हमें बस यही करना है। तो देखिए अब हम यहाँ आएंगे। तो मैंने इसे थोड़ा कलरफुल किया है क्योंकि सिंधी जनरली कलरफुल ही बनता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करते हुए देखिए अभी हम यहाँ से आएंगे तो आप देख ही सकते हो कि मेरा ये डिज़ाइन कितना कलरफुल लग रहा है। आप चाहे तो एक कलर से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसे कलरफुल बनाया। तो देखिए यहाँ से अब हमें यहाँ आना है और फिर यहाँ से अब हमें इसी तरह से पहले वाले थ्रेड के नीचे से दूसरे के ऊपर से और इसमें जो ये थर्ड एंड फोर्थ का थ्रेड है इसके नीचे से हमें नीडल को निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ से इस तरह से स्क्वायर बन रहा है। फिर से हमें इसी तरह से इन दो थ्रेड के बीच से नीडल को निकालेंगे। तो देखिए इस डायमंड में चार थ्रेड हो गया है। तो हमें बस क्या करना, पहले वाले थ्रेड के नीचे से फिर सेकंड के ऊपर, फिर ये जो थर्ड और फोर्थ का थ्रेड है हमें यहाँ पे इसके नीचे से हमें नीडल को निकाल लेना है। तो यहाँ भी चार थ्रेड है तो हमें पहले और थ्रेड के नीचे से और ध्यान से हमें इन दो थ्रेड के नीचे से अपने नीडल को निकाल लेना है। जैसा कि मैंने बीच में स्क्वायर बनाया था, देखिए यहाँ पे सॉरी, जैसे मैंने बीच में स्क्वायर बनाया था तो ठीक इसी तरह से अब हमें यहाँ आना है और यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे, इसके बीच से नीडल को निकालेंगे और फिर अब हमें यहाँ से फिर से हमें इसके बीच से नीडल को निकालते हुए यहाँ पे आएंगे। तो हमें हर जगह ये कॉर्नर बनाना है जो भी क्रॉस है, तो बस यहाँ से यहाँ और फिर अब हमें यहाँ आना है। तो जब हम यहाँ आएंगे तो हमें इसके बीच से नीडल को निकालते हुए हमें अपने नीडल को देखिए यहाँ पे ठीक यहाँ पे इस तरह से डाउन कर लेना है, क्योंकि मैंने अपने नीडल को यहीं पे निकाला था, तो इस तरह से हमें यहाँ पे डाउन कर लेना है। तो देखिए मेरा एक कॉर्नर ये कंप्लीट है। तो बस इसी तरह से हमें सब कॉर्नर को करते जाना, जैसे जैसे आपका ये बस हम यहाँ निकालेंगे और फिर यहाँ से हमें इसके बीच से बस ऑल्टरनेट करते हुए इसी तरह से देखिए हमें ये स्क्वायर के बीच में फिर से करते जाना है। तो सेम तरीके से बस हमें इसे करते जाना, जैसा कि मैंने इसे किया था इसी तरह से हमें इन सबको भी कर लेना।
देखिए मेरा ये कलरफुल लेस डिजाइन बनकर तैयार है और देख ही सकते हैं आप कितना खूबसूरत लग रहा है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान था। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।